अगर aaj tak माई एक्सिस माई इंडिया के नतीजे वाकई देश के नतीजे बनते हैं तो 2024 में एक बार फिर 400 पार के साथ बन रही है नरेंद्र मोदी की सरकार। न सिर्फ वो हैट्रिक बना रहे हैं बल्कि प्रचंड जनादेश के साथ एक बार फिर उनकी सरकार बनती हुई दिखाई दे रही है। 30 बार सीएम रहने के बाद तीसरी बार पीएम बनते हुए वो व्यक्ति दिखाई दे रहे हैं। और ये हम आपको दिखाते हैं राज्यवार तरीके से तमाम राज्यों के नतीजे, जिसमें भारतीय जनता पार्टी लगभग सड़सठ सीटें उत्तर प्रदेश में लाती हुई दिखाई दे रही है, तो केरल में पहली बार एंट्री मारती हुई 2 से 3 सीटों पर दिखाई दे रही है। NDA के 400 पार होने के आसार एग्जिट पोल के मुताबिक आते हुए दिखाई दे रहे हैं। राजस्थान में इंडिया गठबंधन को 5 से 7 सीटें लेकिन आ सकती हैं। वहीं गुजरात में जो 26 सीटें हैं वहां पर भी 25 से 26 सीटें, यानी जिन राज्यों में कांग्रेस और बीजेपी का सीधा मुकाबला है वहां एक बार फिर से जबरदस्त परफॉर्मेंस राजस्थान छोड़कर हर जगह क्लीन स्वीप करती हुई बीजेपी दिखाई दे रही है, चाहे वो छत्तीसगढ़ हो, मध्य प्रदेश हो, चाहे वो गुजरात हो, ऐसे तमाम राज्य। वहीं अन्य जगहों पर अगर उन्होंने जबरदस्त घुसपैठ की है तो वो है सीधा पश्चिम बंगाल में। पश्चिम बंगाल में 18 से उनकी सीटें जबरदस्त तरीके से बढ़ती हुई दिखाई दे रही हैं। हम आपको फिलहाल दिखा रहे हैं राज्यवार तरीके से वो तमाम आंकड़े। NDA के 400 पार होने के आसार एग्जिट पोल में ये इशारा कर रहे हैं। abhay dubey जी हमारे साथ कांग्रेस पार्टी के इस वक्त सीधा लाइव जुड़ रहे हैं। कुछ ही देर में बीजेपी की भी तरफ से प्रतिनिधि हमारे साथ आएंगे। <clears throat> abhay dubey जी, अच्छा हुआ आपकी पार्टी ने ये फैसला लिया कि एग्जिट पोल में बातचीत करनी चाहिए, क्योंकि देखिए एग्जिट पोल सिर्फ एक साइंटिफिक तरीका है जिससे नंबर्स आते हैं और हमारा ट्रैक रिकॉर्ड रहा है लगभग चौरानवे फीसदी सही नंबर्स बताने का। अगर यही जो अनुमान है ये 4 जून को नतीजे में तब्दील होते हैं तो एक प्रचंड जनादेश के साथ, मतलब इसका मतलब है प्रो इनकम्बेंसी, इसका मतलब है नरेंद्र मोदी में पुनः भरोसा, इसका मतलब है कि आप विफल हुए और अगर विफल हुए तो उसकी वजह क्या मानते हैं आप?
अंजना जी नमस्कार।
नमस्कार।
इंडिया गठबंधन दल के विफल होने का प्रश्न ही नहीं, पूरी उम्मीद है हमें कि हिंदुस्तान सफल होगा। मैं विनम्रता से इस बात के, के लिए गुप्ता जी को बधाई देता हूं कि एक व्यापक सर्वे उन्होंने किया पांच लाख लोगों का, मगर तिरसठ करोड़ वोट जिस देश में पड़ते हो वहां पांच लाख लोगों से मूल्यांकन करना मतलब point zero seven nine three प्रतिशत लोगों का मूल्यांकन वोट में तब्दील, परिणामों में तब्दील होता हुआ मुझे दिखाई नहीं देता। मैं बिल्कुल अवसर नहीं दूंगा इस बार गुप्ता जी को स्टूडियो में नाचने का, और मैं भी एक गाना लिखकर उनको भेजता हूं।
आ, वो गाना रॉकी फ़िल्म का आ देखे जरा किसमें कितना है दम, आगे निकल आए हम वो पीछे रह गए, हम बाजी मारेंगे वो हमसे हारेंगे, हम ऐसे नाचेंगे वो क्या नाचेंगे। तो मैं गुप्ता जी जो आ, बात अभी आप कर रही थी, मैं सुन रहा था कि वो आ, गाने लिख कर देने का और डांस का, तो वो अवसर इंडिया गठबंधन दल नहीं देगा उनको। मैं पूरी तरह से आशान्वित हूँ।
देखिए, अवसर तो जनता को देना है, कोई पार्टी को नहीं देना है, क्योंकि ये वो वक्त होता है जब जनादेश सामने आता है।
मेरा मूल्यांकन है कि जिन प्रांतों में जी
और मैं आपकी इस भावना का पूरा सम्मान करती हूँ, क्योंकि अगर योद्धा पहले ही मैदान छोड़ दे तो अच्छी बात नहीं है, और इसीलिए अगर आप एग्जिट पोल में आ रहे हैं आज तो अच्छी बात है।
बिल्कुल
लेकिन अगर मेरा प्रश्न कुछ और है, मैं मानती हूं कि चार जून का इंतजार करना ही होगा, ये सिर्फ अनुमान है, अनुमान ही अनुमान है, लेकिन अगर ये नतीजों में तब्दील होता है तो फिर आईने में क्या दिख रहा है आपको?
नहीं, आज तो मैं स्वीकार करने को इस बात को तैयार नहीं हूं। 2004 में भी यही था, बिल्कुल हूबहू एक इंडिया शाइनिंग का नारा दिया था। सारे एग्जिट पोल ने 273 सीट्स भारतीय जनता पार्टी के NDA को दी थी, मगर परिणाम बिल्कुल उसका उल्टा हुआ। 2009 में भी ये मूल्यांकन बिल्कुल उल्टा हुआ था। मैं आशान्वित हूं जिस प्रकार राहुल गांधी जी ने इंडिया गठबंधन दल के लोगों ने लोगों के सामने एक दृष्टिकोण रखा।
हम्म
उन्होंने कहा कि पहली नौकरी पक्की, भीषणतम बेरोजगारी थी, महंगाई थी, इससे इनकार नहीं कर सकते।
हम्म
हमारे प्रधानमंत्री जी कोई रास्ता दिखा नहीं पाए और हमारे प्रचारक के रूप में काम किया। हमारे घोषणा पत्र को सबसे ज्यादा प्रचार अगर किसी ने दिया, हमारे तो अकाउंट फ्रीज हो गए थे, हम चिंतित थे इस बात के लिए, लेकिन उन्होंने जो नैरेटिव दिया वो जनता ने नहीं स्वीकारा जमीन पर।
ठीक है। हम्म
न मांस, मटन, मछली, मंगलसूत्र, मुजरा, इसको एक्सेप्ट नहीं किया। भारत के स्वभाव में ये नहीं है।
अच्छा, ये कौन से एग्जिट पोल के आधार पे आप ये सब बात कह रहे हैं?
उनसे अपेक्षा थी कि वो डिलीवरेबल्स पर बात करते, उनका
कौन से एग्जिट पोल के आधार पे ये सब बात कर रहे हैं abhay dubey जी? क्योंकि अभी तक जो जितने एग्जिट पोल आए हैं वो साफ इशारा कर रहे हैं NDA का। आपका अपना एग्जिट पोल एक होगा, क्योंकि आप भी, मैं नहीं मानती कि जो 80 करोड़ वोटर्स हैं उन तक आप भी पहुंचे होंगे, इसलिए हर पार्टी अभी दावा कर रही है। और सुधांशु जी, इसमें कुछ गलत भी नहीं है, क्योंकि अभी ये aaj tak का एक्सिस माई इंडिया का अनुमान है। हाँ, हमारा ट्रैक रिकॉर्ड है 94% एक्यूरेसी का, लेकिन फिर भी 4 जून का इंतजार तो करना ही होगा। लेकिन ये जनादेश अगर वाकई आता है आपको, जो अनुमान दिखा रहा है, तो फिर ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी लेकर आ रहा है, ये बहुत सारे उम्मीदों को लेकर आ रहा है, और ये बहुत सारी, मतलब आप कह सकते हैं, भरोसे को लेकर आ रहा है। इस बात का एहसास है आपको, आपकी पार्टी को? सुधांशु जी?
देखिए, सामान्यतः मैं मानता हूं कि एग्जिट पोलों ने जो दिशा दिखाई है वो दिशा तो उसी दिशा में बहुत स्पष्ट दिख रही है कि मोदी जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी और NDA के प्रति जो एक अपार जन समर्थन दिख रहा है। हाँ, संख्या को लेकर मतभेद हो सकता है, संख्या को लेकर हमारा अनुमान भी हो सकता है जो वर्तमान में दिखाया जा रहा है इससे बेहतर हो, और abhay dubey जी सोच सकते हैं कि कुछ परिवर्तन हो, परंतु आज तक जितने भी एग्जिट पोल रहे हैं उन्होंने जो पूरा डायरेक्शन दिखाया है, इतना भारी अंतर अगर कभी दिखाया है तो वो एकदम रिवर्स नहीं हुआ है। और abhay dubey जी, तो मैं ये भी कह दूं कि 2004 को अपवाद स्वरूप छोड़ दें तो सामान्यतः चुनाव पूर्व सर्वेक्षणों और एग्जिट पोलों ने जितना दिखाया है भारतीय जनता पार्टी ने वास्तविकता में उससे बेहतर किया है। पिछले 2019 में भी आपको याद हो, सिर्फ आज तक के एक्सिस माई इंडिया ने 300 सीटें दिखाई थी, बाकी सब हमको या तो 270 के आसपास रख रहे थे या उससे नीचे ले जा रहे थे। खैर, वो अलग विषय है, मगर मैं ये कहना चाहूंगा कि आज यदि ये निर्णय में तब्दील होते हैं, जिसकी हमें पूरी आशा है और हो सकता है इससे बेहतर संख्या के साथ हो, ये दिखाता है कि अब चुनाव देखिए समाप्त हो गया, चुनाव की सीमा पे जाके लड़ा गया, ये भी देखना चाहिए। एक तरफ मोदी जी के नेतृत्व में एक सकारात्मक अभियान के साथ, एजेंडा के साथ, 10 साल की परफॉर्मेंस के साथ आना एक नई राजनीति। एक मैं बात कहना चाहूंगा, देखिए आशुतोष जी भी बैठे हैं तो मैं एक उनको फूड फॉर थॉट भी कहना चाहूंगा। इस चुनाव में सबसे बड़ी बात जानते हैं क्या देखिए, जो लेफ्ट वाले थे जो राइट पे चले गए और राइट वाले लेफ्ट पे आ गए। हम बचपन में सुनते थे कि लेफ्टिस्ट ये कहते थे कि समाज में दो ही वर्ग होते हैं, अमीर और गरीब, और वही लेफ्टिस्ट आज आकर विश्लेषण करते हुए बताते थे नहीं ये जाति होती है, वो जाति होती है, नहीं गरीब और अमीर कुछ नहीं होता, वो तो जात बिरादरी होती है। जो लेफ्ट वाले ये कहते थे कि साहब जो रिलीजन इज एन ओपियम, वो धार्मिक संस्थाओं के साथ, धार्मिक पार्टियों के साथ गठबंधन करते नजर आए और उनका बड़ी पुरजोर तरीके से समर्थन करते नजर आए। तो मुझे लगता है यह भी एक बड़ी बात रही। हम ये कह रहे थे कि समाज में गरीब और अमीर का वर्ग है और हमको हर गरीब को पहुंचा, वो कह रहे नहीं नहीं जात बिरादरी का है। तो मुझे ये लगा कि इतना जो राजनीतिक चरित्र बदलने का प्रयास होता है वो भी अक्सर बहुत सकारात्मक परिणाम देने वाला नहीं होता। एक तरफ हम वो पार्टी है जिसने 70 साल में किसी आइडियोलॉजिकल मुद्दे पे अपना स्टैंड नहीं चेंज किया, दूसरी तरफ कांग्रेस पार्टी जिसने कोई 10 साल ऐसा बता दे जिसपे अपना स्टैंड न चेंज किया हो। मतलब ये जातिगत जनगणना के मुद्दे से लेके और कश्मीर के मुद्दे से लेके हर मुद्दे पे जो नेहरू जी के जमाने का स्टैंड, इंदिरा जी के जमाने का स्टैंड आज पूरी तरह चेंज होता चला गया। तो आज समझिए नया भारत है, आज की डेट में सूचना की क्रांति और सूचना के विस्फोट का दौर है, जिसमें बहुत सारी गलत सूचनाओं का भी आपने प्रयास किया, ठीक है, जो प्रयास किया गया, अभी मैं नहीं कह रहा हूं कि अंतिम परिणाम आ गए हैं, मगर जो संकेत दिखाई पड़ रहे हैं वो बहुत साफ दिखाई पड़ रहे हैं कि मोदी जी के नेतृत्व में NDA राजनीति में विश्वसनीयता की प्रामाणिकता का प्रतीक बनता हुआ दिखाई पड़ रहा है और इंडी गठबंधन विश्वसनीयता के संकट के रूप में उभरता हुआ दिखाई पड़ रहा है।
ठीक है।
मुझे लगता है इस बारे में विचार ईमानदारी से करना चाहिए। अब चुनाव समाप्त हो गया, एक दूसरे पे आरोप प्रत्यारोप वाले विषय से हटकर।